आवाज़ तो आपने सुन ही ली होगी कि आज क्या बन रहा है, बहुत ही चटपटी सी डिश बन रही है। तो चलें शुरू करते हैं vlog. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel life with Seher Parvez. कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज बड़ा ही चटपटा कुछ खाने का दिल चाह रहा था, तो सोचा कि क्यों ना raj kachori ही बना लूँ। बहुत ही मज़ेदार और चटपटी सी बनती है। चटपटा आइटम सबसे पहले बनाएंगे तो इमली की चटनी बना रही हूँ। इमली की चटनी बनाने के लिए एक पैन ले लिया है, उसमें डाल रही हूँ मैं दो कप पानी। पानी डालने के बाद इसमें ऐड करूँगी इमली एक कप और एक कप ऐड करूँगी इसमें गुड़। अगर आपके पास गुड़ नहीं है तो फिर आप चीनी से भी इसको बना सकते हैं। और साथ ही इसमें ऐड कर रही हूँ पिसी हुई लाल मिर्च वन टीस्पून और नमक ऐड कर रही हूँ वन टीस्पून। मिर्च और नमक आप अपने हिसाब से इसमें ऐड कर सकते हैं। और अब इसमें ऑयल ऐड कर रही हूँ टू टीस्पून। लो फ्लेम पर इसको कुक करना है दस मिनट तक, जब तक ये कुक हो रहा है। जब तक कचौरियाँ बनाने के लिए इसकी डो रेडी कर लेते हैं। तो डो रेडी करने के लिए मैंने यहाँ पर ले लिया है दो कप मैदा और ले रही हूँ यहाँ पर सूजी हाफ कप, नमक ऐड कर रही हूँ इसमें वन टीस्पून, अजवाइन ऐड कर रही हूँ वन टीस्पून। ये ऑप्शनल है, अगर आपको इसका टेस्ट पसंद ना हो तो इसको स्किप कर सकते हैं। हाथों से क्रश करके इसमें ऐड कर दिया है। ऑयल ऐड कर रही हूँ टू टेबल स्पून। ऑयल ज़्यादा नहीं होना चाहिए और ना ही ऑयल कम होना चाहिए। इस तरह से हाथों से जब रगड़ेंगे ना, इस तरह से ही आपको करना है। तकरीबन पाँच मिनट तक आपको इस तरह से पूरे आटे को करते रहना है, मसलना है अच्छी तरह से। तो जब इसकी मुट्ठी बनने लगेगी, आप हाथ से देखेंगे मुट्ठी बन रही है। अगर मुट्ठी बन रही है तो इसका मतलब है कि ऑयल और ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। मैंने टू टेबल स्पून ही ऑयल ऐड किया था। तो देखिए मुट्ठी इस तरह से बन रही है और टूट रही है, तो मतलब बिल्कुल सही है ये। और अब इसमें पानी ऐड कर रही हूँ, थोड़ा थोड़ा पानी आपको ऐड करना है और इसको गूंदना है। इसकी डो बहुत ज़्यादा नरम नहीं करनी है और ना ही बहुत ज़्यादा सख्त करनी है, बस दरमियानी होनी चाहिए इसकी डो। और इस तरह से देखिए अच्छी तरह से इसको गूंद लेंगे। तो देखिए डो बिल्कुल सही गूंद चुकी है, आपको मैं प्रेस करके भी दिखा रही हूँ, ना ही ज़्यादा टाइट है और ना ही ज़्यादा नरम है। तो अब इसको स्टे देंगे तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट के लिए। कोई भी प्लास्टिक शीट से इसको रैप कर दे, अच्छी तरह से रैप करें, कोई एयर नहीं जाए वरना ड्राई हो जाएगा आटा। तो इस तरह से रैप कर देंगे और इसको एक साइड पर रख लेंगे और चलते हैं इमली की चटनी की तरफ। तो इसको पकते हुए दस मिनट हो चुके हैं और देखिए इसकी कंसिस्टेंसी अभी कुछ इस तरह से है, पतली ही है। तो अभी इसको मैं क्या करूँगी, छान लूँगी। स्ट्रेनर रख लिया है, उसमें इसको छान लेंगे और फिर इसको वापस उसी पैन में डाल देंगे जिस पैन से हमने निकाला था। और अब इसमें ऐड कर रही हूँ अदरक, डेढ़ इंच का टुकड़ा है, इसको चॉप कर लिया है, वो इसमें ऐड कर दिया। अब इसमें ऐड कर रही हूँ पिसा हुआ ज़ीरा हाफ टी स्पून, काला नमक ऐड कर रही हूँ मैं इसमें हाफ़ टी स्पून, इसका बहुत ही मज़े का टेस्ट आता है। और अब इसको फिर से लो फ्लेम पर हमें कुक करना है दस मिनट के लिए। दस मिनट इसको कुक करेंगे और देखिए इस तरह से ये गाढ़ा सा हो गया है। ये मज़ीद गाढ़ा हो जाएगा जब ठंडा होगा तब, लेकिन आपको इससे ज़्यादा गाढ़ा पकाते हुए नहीं करना है। तो बस उसको भी छान लेंगे और एक साइड पर रख देंगे। और अब बना लेते हैं चाट मसाला। तो चाट मसाला बनाने के लिए मैंने टू टेबल स्पून ले लिया है साबित धनिया और वन टेबल स्पून ले रही हूँ साबित ज़ीरा। फिर ऐड करूँगी इसमें सौंफ टू टीस्पून, साबित काली मिर्च ऐड कर रही हूँ मैं इसमें टू टीस्पून। और अब इसमें ऐड करूँगी नमक वन टीस्पून। लो फ्लेम पर इसको हमें रोस्ट करना है, यानी कि भूनना है। अच्छी सी जब खुशबू आ जाएगी, कलर इसका चेंज हो जाएगा। तकरीबन दो से तीन मिनट लगते हैं, ये बहुत ही ज़बरदस्त भुन जाता है। देखिए आप, इसका कलर भी चेंज हो जाएगा भूनते भूनते ही। ये देखिए कलर चेंज हो चुका है, थोड़ा डार्क ब्राउन सा हो गया है। तो बस इसको ठंडा कर लेंगे और फिर इसको ग्राइंड कर लेंगे। तो देखिए इसका पाउडर मैंने रेडी कर लिया है और अब इसमें ऐड कर रही हूँ citric acid one four teaspoon, जिसे टाटरी भी कहते हैं। कश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर रही हूँ वन टीस्पून कलर देने के लिए, ताकि अच्छा सा कलर इसमें आ जाए। तो देखिए इसको एक दफ़ा चला लूँगी और बस ये रेडी है हमारा ज़बरदस्त चाट मसाला। तो जल्दी से साथ ही साथ हरी चटनी बना लेते हैं। हरी चटनी बिल्कुल सिंपल, उसी तरह से जिस तरह से नॉर्मली बनाया जाता है। दो से तीन जवे लहसुन के ले लिए, एक दो हरी मिर्च और हरा धनिया, पुदीना, नमक और पानी ऐड करने के बाद इसको ग्राइंड कर लेंगे, इसका पेस्ट बना लेंगे। मज़ेदार सी चटनी भी हमारी तैयार है। डो को रखे हुए बीस मिनट हुए हैं और बीस मिनट में हमारा चाट मसाला, चटनी वगैरह बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। और अब इसको बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर इसके छोटे छोटे से पेड़े ले लिए हैं। अगर आप चाहें ना तो इसको पूरा बेल कर और कुकी कटर अगर आपके पास बड़े साइज़ का है तो उससे एक साथ कट भी कर सकते हैं। मैं इस तरह से भी बनाकर आपको बता रही हूँ। तो जिस तरह से हम पूरियाँ बनाते हैं ना, दाल वाली पूरियाँ, तो उसी तरह से इसको थोड़ा थोड़ा सा पेड़ा ले लेंगे और उसको बेल लेंगे। ऑयल का जो टेम्परेचर है वो मीडियम होना चाहिए। मीडियम फ्लेम पर इसको अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। साइडों से आप देखिए मैंने इसको स्किप नहीं किया है, फॉरवर्ड कर दिया है ताकि आप गौर से देख सकें कि मैंने इसको क्रिस्पी किस तरह से बनाया है। इस तरह से दबाने का मतलब ये है हल्का हल्का सा, ताकि जो साइडों से भी इसका ना अच्छा सा कलर आ जाए, ये वाइट वाइट ना रहे। तो इसी तरह से इसको फ्राई करेंगे ताकि इसका इवन कलर आ जाए। तो देखिए कचौरियाँ हमारी फ्राई हो चुकी हैं। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ। अब यहाँ पर मैंने ले लिए हैं बॉयल्ड आलू, तीन अदद मैंने बॉयल करके रख लिए थे। इसको छोटे छोटे से पीसेस में कट कर रही हूँ। और अब इसमें ऐड कर दूँगी बॉयल किए हुए चने ले लिए हैं मैंने काले वाले, वो इसमें ऐड कर दिए हैं। और अब इसमें ऐड करूँगी चाट मसाला, जो हमने बना कर रखा था वही वाला चाट मसाला इसमें डाल देंगे। नमक डाल देंगे थोड़ा सा, नमक मिर्च आप अपने हिसाब से इसमें ऐड कर दीजिएगा। अगर आपको स्पाइसी पसंद हो हरी मिर्च इसमें और भी ऐड कर सकते हैं। चॉप की हुई प्याज, हरी मिर्च, हरा धनिया थोड़ा सा इसमें ऐड किया है। सारी चीज़ें मज़ेदार सी चटपटी रेडी हो चुकी हैं। अब बारी है दुकान को खोलने की। तो दुकान हमने खोल ली है। तो सबसे पहले आप इसकी आवाज़ चेक करें कि ये कितना क्रिस्पी बना है।
जी तो सुना आपने कितना क्रिस्पी बना है ना। तो बस इसमें सारी स्टफिंग कर देंगे, चने और चाट जो बनाए हैं हमने आलू वाले वो, और प्याज हरी मिर्च वगैरह काट के इसमें डाल दिए हैं चॉप करके। इमली की चटनी, ओहो क्या मज़े की चटनी बनी। आप इस इमली की चटनी को एक दफ़ा में बनाकर फ्रीज़र कर सकते हैं। ये बिल्कुल यानी कि फ्रीज़ नहीं होती है, लिक्विड ही सी रहती है फ्रीज़र में भी। आप जब चाहें इसको निकाल कर खा सकते हैं। और अब इसमें जाएगी papdi. ये देखें papdi भी इसमें चली गई है। अगर आप लोगों ने मेरी chaat papdi की रेसिपी नहीं देखी है तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां जाकर देख सकते हैं। और papdi को भी आप बनाकर छः सात महीने के लिए स्टोर कर सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी, ज़रूर देखिएगा। दही डाली है मैंने इसके अंदर, दही में सिर्फ और सिर्फ नमक है और कुछ भी नहीं। ये चटनी का कलर आप चेक करें कितना ज़बरदस्त इसका कलर आया है। घर पर बनाने का एक फ़ायदा तो होता है कि आप स्टफिंग अपनी मर्ज़ी की कर सकते हैं और भर भर के स्टफिंग कर सकते हैं। जब तक आपका दिल ना भरे ना तब तक आप खा सकते हैं, ये तो है फ़ायदा। अब आप इसका लुक चेक करें, क्या ज़बरदस्त लुक आया है और कितना मज़ेदार बना है। ये बहुत मज़े का बना है। इमली की चटनी तो बहुत मज़े की बनी है। रमज़ानों के लिए आप इस रेसिपी को सेव करके रख लें और रमज़ानों में ज़रूर इंजॉय कीजिएगा, बहुत मज़ा आएगा। कैसा लगा आप लोगों को मेरा आज का ये vlog? अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करें, क्योंकि सब्सक्राइब बिल्कुल मुफ्त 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 है। फिर मिलूंगी अपने नेक्स्ट vlog में इंशाअल्लाह। तब तक अपना और अपनी फैमिली का रखें बहुत सारा ख्याल। अस्सलाम वालेकुम।